शुब प्रपाद बच्चो एसेंट अकेर्मी ओनलाइन क्लासिज में आपका प्रॉरत है आठ का प्रक्रन है संदी पिछली रक्सा में हमने संदी की परिबासा उसके बेद और दिर्ग संदी के बारे में पढ़ा था आज हम गुन संदी के बारे में पढ़ेंगे गुन संदी का सुत्र है आठ गुन हम परिबासा अ या आ के बाद ई या ई उ या उ री या बिर्ग्री या री हो तो प्रमसह ए ओ अर अल हो जाता है अ या आ के बाद ई या ई हो तो उसको ए होगा उ या उ हो तो उसका O होगा वी और द्रग्री हो तो उसका R होगा और ली को L हो जाता है जैसे उदारण देखेंगे वीर दन इंद्र विरेंद्र शब्द कैसे बना E को क्या बनेगा A बनेगा तो वीर दन इंद्र A के स्थांट पर A आने पर विरेंद्र शब्द बना वैसे ही नर प्लस इंद्र नरेंद्र नरेंद्र कैसे बना नर दन इंद्र में E है और E किस्थान पर A आने पर नरेंद्र शब्द बना परम प्लस इश्वर परमेश्वर परम प्लस इश्वर में E है E को A बनता है तो E किस्थान पर A लगाएंगे तो परमेश्वर सब्द बना महादन इंद्र महेंद्र महेंद्र सब्द कैसे बना महादन इंद्र इंद्र में इ है इ को ए होता है तो महेंद्र सब्द बना महादन इश हो महेश महा इश में इ में इ के सान पर ए आने पर महेश सब्द बना महादन उदय, महोदय, महोदय शब्द कैसे बना, महादन उदय, उ के स्थान पर, ओ आने पर, महोदय शब्द बना, परदन उपकार, परोपकार, परोपकार शब्द कैसे बना, परदन उपकार, उ के स्थान पर, ओ आदेश होता है, तो उ के स्थान पर, ओ लगाने पर, जलोर्मी शब्द कैसे बना जल धन उर्मी उ के सान पर ओ आने पर जलोर्मी शब्द बना हित धन उपदेश हितोपदेश कैसे बना हित धन उपदेश उ के सान पर ओ आने पर हितोपदेश शब्द बना वैशल ही गंगा धन उर्मी गंगोर्मी के सान पर आने पर गंगोर्मी शब्द moral देवधन रिषि देवरशी देवधन रिषी रिष के सान पर अर आता है तो यहां देवरशी शब्द intimidated सूर्दन रिशी शूरसी सूर्दन रिखेस्टान पर अर आने पर सूरसी शब्द बना ये गुण संदी आपको अपनी कॉपी में करना है गुण संदी एडिंग लगा के इसका ये सुत्र लिखे ये फरिवासा लिखनी और ये सबी उदारन अपनी कॉपी के अंदर करना है यहां तक धन्यवाद